और बात करते हैं बकरीद की तेवहार जल्द ही आने वाला है और बकरीद पर कुर्बानी देने की प्रधा है लेगिन कुर्बानी को लेकर सीम योगी ने कुछ सक्त निर्देश दियें वो निर्देश क्या है आसान करके आपको समझाते हैं CM योगी ने अधिकारियों को ओर्डर दिया है कि प्रतिबंधित पशों की कुर्बानी ना होने पाए, कुर्बानी की जगे पहले से ही तै हो और विवादित समवेदन श्रील जगों पर कुर्बानी ना हो ये भी सुनिशुत किया जाए जानवरों का खून नालियों में ना वहे, आस्था का सम्मान रखा जाए और श्रांति पूर्वा करीके से तेवहार मनाये जाए ये साप साप निर्देश सीम योगी ने अधिकारियों को दे दिये हैं क्योंकि यूपी में खुले में कुर्बानी पर पूरी तरीके से प्रतिबंद है मुखमंतरी योगी आहतनात ने तेवहारों को लेकर विसेश निर्देश दीए हैं यही नहीं मुखमंत्री योगिया इतनात ने कहा है कि प्रतिबंदित जो पशू है उनको बिल्कुल नहीं काटा जाए उगर उनको काटे जाने की जनकारी मिलती है सक कारवाई की जाएगी सड़क पर नमाज पूरी तरीके से मुखमंत्री योगिया इतनात ने कहा है प्रतिमंदित हैं उनके सीधे तोर पर निर्देश हैं कि सड़क पर नमाज नहीं पढ़ी जाएगी और अगर ये नई प्रमपरा तेओहारों के नाम पर सुरू की जाती है तो जाहिर सी बात है कि कारवाई सक की जाएगी कैमरमन अनिल के साथ संक्यर मिश्राण ने उज़े टीन लख नहीं दरसल हर तेओहार से जुड़े एक मानिता होती है बकरीत को लेकर भी ऐसी ही मानिता है जहां से इसे मनाने की प्रथा शुरू हुई इसलामिक मानिताओं के मताबिक पैगंबर इबराहिम को नींद में आये एक सपने में अलाह ने अपने किसी सबसे प्रिय चीज को कुर्बान करने के लिए कहा इसलिए उन्होंने बेटे को ही कुर्बान करने का ने ने लिया पेगंबर इबराहिम ने आखों पर पट्टी बांद कर उसके बाद अपने बेटे की कुर्बानी दी मगर हैरान करने वाली बात ये थी कि जब उन्होंने अपनी आखों से कपड़े की पट्टी हटाई तो दिखा कि उनका बेटा सही सलामत खड़ा है और बेटे के जगे पर किसी बकरे की कुर्बानी हो गई है इसी घटना के बाद से मस्लिम समधाय में बकरा सहीत कई जानवरों को कुर्बान करने का चलन शुरू हो क्या आपको पता है कि जिस बकरे की कुर्बानी दी जाती है उस पर अकेले कुर्बानी देने वाले का हक नहीं होता है बलकि कुर्बानी कमांस तीन भागों में बाटा जाता है एक भाग गरीबों और जरूरत मंदों को दिया जाता है है सिमाने करे